Hello everyone, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am jayant nagda, your JEE coach. आज के इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं Compound Microscope एंड Telescope कैसे वर्क करता है। तो यस बच्चों, ये optical instruments का सेकंड लेक्चर है। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने ऑलरेडी सिंपल माइक्रोस्कोप के क्या कंसेप्ट्स हैं उनको रिवाइज किया है। तो यस, इस लेक्चर को भी हम रिवाइज करके स्टार्ट करेंगे। Don't worry if you have not seen the first lecture. तो you watching the one and only Unacademy JEE YouTube channel. I hope आप लोग लेक्चर्स को रेगुलरली देख रहे हैं। टीम उड़ान से रेगुलरली पढ़ने वाले स्टूडेंट्स ऑलरेडी आईआईटी में बैठे हैं, ऑल इंडिया रैंक 1 एंड 100 परसेंटाइल and lots and lots of 99 plus percentile अपने बच्चे ला चुके हैं इन एग्जाम्स में, जेईई एग्जाम में, नीट एग्जाम में। तो किसी भी तरह के परेशानी के लिए physics, chemistry, maths class 11 twelfth का अगर आपको दिक्कत देता है तो इस चैनल पर रेगुलर रहना ज़रूरी है। तो उसी कड़ी में हम लोग optical instruments का आज एक सेकेंड लेक्चर ले रहे हैं। लेकिन इससे पहले वाले लेक्चर में बच्चों हमने दो कंसेप्ट बहुत ही डिटेल में समझे थे और दो कंसेप्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है लेक्चर वन से वो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एक है विजुअल एंगल। बच्चों विजुअल एंगल मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट का साइज जो ह्यूमन आई परसीव करता है वो विजुअल एंगल पे डिपेंड करता है। Angle is proportional to size, एक कंसेप्ट हमने दिया था कि visual angle theta is proportional to size, मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट को आप जितना ज़्यादा बड़ा देखेंगे इसका मतलब वो उतना ही ज़्यादा एंगल आईज पे सबटेंड कर रहा है, right. This angle we are talking about theta. तो टैन थीटा भी हमने कितना लिखा था, टैन थीटा की वैल्यू या थीटा की value H divided by D, जो भी यहाँ से यहाँ तक इसका डिस्टेंस होने वाला है। कभी ये distance least distance of clear vision होता है, कभी कुछ और होता है। इस तरह से हम विजुअल एंगल निकालते हैं। Visual angle represents the size of the image which is proportional to the angle subtended. Size of the image on the retina is proportional to this visual angle theta, right. उसके अलावा एक और कंसेप्ट हमने सीखा था मैग्नीफाइंग पावर। मैग्नीफाइंग पावर में थीटा और थीटा नॉट का रेशियो आपको अल्टीमेटली मैग्नीफाइंग पावर देता है। मतलब हाइट का रेशियो नहीं बट एंगल्स का रेशियो हमें optical instruments में मैग्नीफिकेशन का आइडिया देता है। यहाँ पे हम एक नई टर्म यूज करते हैं instead of magnification which is magnifying power या angular magnification which is theta divided by theta naught, right. उसके अलावा हमने सिंपल माइक्रोस्कोप को दो केसेस में स्टडी किया था लेक्चर वन में, याद करो ये दोनों केसेस। अच्छा, आज के लेक्चर के लिए दोनों केसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप Compound Microscope, Telescope डिटेल में समझना चाहते हैं तो दो केसेस जो सिंपल माइक्रोस्कोप के अपन ने समझे, I hope आपको याद है। सिलियरी मसल्स एक में रिलैक्स रिलैक्स्ड रहती है, रिलैक्स्ड वाले केस में फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बननी चाहिए। फाइनल इमेज अगर इन्फिनिटी पे बनती है तो ऑब्जेक्ट को आपने फोकस पे रखा होगा, उस केस में visual angle H by F हो जाता है। उस केस में मैग्नीफाइंग पावर हमने निकाली थी, डी बाय एफ हो जाती है। इस पर अपन ने कुछ क्वेश्चंस भी किए थे, याद करो। इसी मैग्नीफाइंग पावर को हम इंक्रीज कर सकते हैं, एंगुलर मैग्नीफिकेशन को इंक्रीज एक टर्म से कर सकते हैं, one plus D by F magnification हो जाएगा अगर फाइनल इमेज आपकी नियर पॉइंट पे बनती। तो फाइनल इमेज नियर पॉइंट पे है, यानी कि least distance of clear vision पे है, और उसमें हमने लेंस फॉर्मूला लगा के यहाँ पे मैग्निफिकेशन का ये फॉर्मूला डिराइव किया था लास्ट क्लास में। लास्ट क्लास में याद करो बच्चों, ये दोनों केसेस आपको याद होंगे। The first case is often known as case of normal adjustment. Final image infinity पे है, मतलब नॉर्मल एडजस्टमेंट का केस है, और फाइनल इमेज अगर नियर पॉइंट पे बन रही है, this is the second case. तो ये दोनों केसेस हमने लेक्चर वन में पढ़ लिए हैं, इसलिए आपको जल्दी से एक बार रिवाइज करवा दिया है। I hope आपने भी वो लेक्चर देख लिया है। तो आते हैं आज के लेक्चर के मेन कंसेप्ट पे बच्चों, Compound Microscope. इसे हम बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे, कुछ प्रीवियस ईयर्स में आए क्वेश्चंस भी करेंगे। तो एक नए पेज पे हेडिंग बना ले, Compound Microscope क्या होता है। तो सिंपल माइक्रोस्कोप में एक ही लेंस होता है, Compound Microscope में दो लेंसेज होते हैं, ठीक है। That is the major difference. Simple microscope में अगर एक ही लेंस होता है, यानी कि वो मैग्नीफाइंग ग्लास होता है बेसिकली, तो Compound Microscope में बच्चों दो लेंसेज होते हैं, and these two lenses are known as objective and eyepiece. तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चे क्लास एट नाइन्थ में जब साइंस का एक्सपेरिमेंट करते हैं तब इस तरह का एक माइक्रोस्कोप आपने यूज़ किया होगा। उनमें आपको बहुत ही ध्यान से बताया होगा, याद करो कि objective is the lens which is closer to the object, है ना। यहाँ पे स्लाइड बना के रखते हैं, उस स्लाइड के अंदर अमीबा, चीक सेल या फिर अनियन सेल का आपने डेफिनेटली एक्सपेरिमेंट किया होगा अपने छोटी क्लासेस में। तो यस बच्चों, वो यहाँ पे अगर आप देख रहे हो जिस लेंस से, that is known as objective. Objective is the lens which is facing the object. Objective is the lens which is facing the object, इसे आप लिख सकते हैं। साथ ही साथ आई पीस जो कि आंख की तरफ है, जहाँ पे आप आंख लगा के देखने वाले हैं कि भाई किस तरह से आपको जो भी मैग्निफिकेशन है वो मिल रहा है। तो आईज की तरफ one which is close to the eye is known as eye piece, है ना। इसके अंदर ऑब्वियसली एक लेंस है बच्चों, और यहाँ पे एक ऑब्जेक्टिव है, छोटा लेंस होता है ऑब्जेक्टिव, उसकी फोकल लेंथ भी छोटी होती है। तो ये एक पॉइंट आप I think लिख लें इस पॉइंट पे तो अच्छा रहेगा। There are two converging lenses used in a microscope, in a compound microscope. There are two lenses being used, eyepiece and objective. Eyepiece को कई बार ऑक्यूलर भी बोलते हैं। Ocular is also name you might be familiar with, if not then should definitely write these names, objective and eyepiece. तो बच्चों यहाँ पे एक चीज़ जो कि आपको विशेष रूप से ध्यान देनी है, डायग्राम तो अभी नहीं बनाना, डायग्राम हम बनाएंगे, बट यस आपको विशेष रूप से ध्यान देनी है कि यार आई पीस बड़ा है या ऑब्जेक्टिव बड़ा है। मतलब if you remember the design, या फिर आप इस तरह से एक डायग्राम बना सकते हैं, ध्यान देना कि आपको मालूम है कि आपने जब भी एक माइक्रोस्कोप को देखा है तो इस तरह की एक शेप देखी है ना बच्चों, इस तरह की एक शेप देखी है आपने। मतलब यहाँ पे जिस ऑब्जेक्ट को आप देख रहे हैं उसको फेस करता हुआ ऑब्जेक्टिव लेंस छोटी साइज का है, है ना। तो इसका हम क्या बोलेंगे, स्मॉल अपर्चर है।
है ना। तो इस डायग्राम में ऐसे बना के आप लिखना कि स्मॉल अपर्चर है ऑब्जेक्टिव का and this is your eyepiece with large aperture, है ना, कंपैरेटिवली लार्ज अपर्चर है। अपर्चर क्या है हमने कल एक्सप्लेन किया था। अपर्चर को हम रे ऑप्टिक्स में थ्रू आउट एक्सप्लेन कर रहे हैं। अपर्चर मतलब जो साइज है लेंस का, जो लेंस के रिफ्रैक्टिंग सरफेस का डायमीटर है, जो साइज है, जैसे कि मेरे पास स्पेक्स का अभी साइज कितना है, अपर्चर कितना है, करीब वन सेंटीमीटर है ना। तो उसी तरह से जो लेंसेज यूज़ करेंगे हम, उनका भी एक डायामीटर होता है बच्चों, जिसे हम अपर्चर कहते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ शो करना है, डायग्राम में शो करेंगे बेटर रहेगा, लिख के उतनी फील नहीं आएगी कि लार्ज अपर्चर किसका होता है। Eyepiece has large aperture. On the other hand objective has smaller aperture. Objective का साइज छोटा होता है, ऑब्जेक्ट की तरफ जो निकला हुआ एंड होता है वो छोटी साइज का होता है, यस, एंड उसकी स्मॉल फोकल लेंथ भी होती है, है ना। तो एफ ओ स्मॉल होती है और F E focal length of eyepiece large होती है, यानी कि F E greater than F O होता है in a compound microscope. F E eyepiece की फोकल लेंथ ग्रेटर होती है, आई पीस की साइज भी बड़ी होती है, आई पीस की फोकल लेंथ भी ज़्यादा होती है और ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ छोटी होती है। ऐसा डिज़ाइन होता है और इसी डिज़ाइन को जब फ्लिप कर देते हैं तो Telescope बन जाता है। समझ आ रही, फील आ रही थोड़ी सी? यस, इसी डिज़ाइन को जब फ्लिप करते थे तब आपका Telescope भी बन जाता है। एक बार आप लोग इसको देख लो, लिख लो, डायग्राम बना लो, क्रूड सा डायग्राम बना दो, डायग्राम में ही शो कर दो कि कौन सा आई पीस है या ऑक्यूलर है, कौन सा आई पीस है या ऑक्यूलर है, कौन सा ऑब्जेक्टिव है, किसकी साइज किस हिसाब से है। एक क्रूड डायग्राम बना दे, हेडिंग बना दे। यस, मज़ेदार। हेलो अरविंद, अनुज, कैसे हो बच्चों? राजीव, ये कौन सी क्लास ले रहे हैं आज? बेटा भरतनाट्यम की क्लास है, मिस्टर टेक्निकल। आज हम सीखेंगे कुछ ही क्षणों में आ, कैसे आपको ता थई तत्ता थई है ना करना। वेरी नाइस है। टाइटल वगैरह तो तुम पढ़ते ही नहीं हो भाई, है ना। मैं भी हर किसी क्लास में तुम घुस जाते हो। Thank you for the view by the way, एक व्यू बढ़ाया तूने आज मेरा। हेलो सलोनी, हेलो आदित्य, सब बढ़िया, मज़ेदार। तो चलो यार आगे बढ़ते बच्चों। यहाँ पे आपको एक डायग्राम बनाना है जिसमें हम इमेज फॉर्मेशन सीखेंगे। Compound Microscope में इमेज फॉर्मेशन दो केसेस में बनेगी, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे ऑब्जेक्ट आपने रखा हुआ है किसी रैंडम डिस्टेंस पे from what this objective, what is this lens बच्चों, ऑब्जेक्टिव। इस तरह का डायग्राम बनाने लगो आप। What is this lens closer to the eye which is eyepiece.
है ना। आई इस तरफ है, मतलब यहाँ पे आईज होंगी ऑब्जर्वर की आईज, बड़ी बड़ी आँखें, इस तरह सुंदर आँखें बना दें, ठीक है बेटा। और अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, देखो आप ध्यान दो, ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, देखो ये पॉइंट क्या है आपका, पोल ऑफ द ऑब्जेक्टिव, है ना, पोल या फिर optical centre, optical centre of the eyepiece and optical centre of the objective समझ में आ रहा है। और साइज समझ में आ रही है आपको, which has larger aperture, eyepiece has larger aperture. Eyepiece जिसकी तरफ अपन आंख गड़ा के देखते हैं उसकी साइज बड़ी होती है, आई पीस की साइज बड़ी होती है, ऑब्जेक्टिव की छोटी होती है। ये बात आपको अगर समझ में आ रही है तो आई पीस को बड़ा बनाना है, ऑब्जेक्टिव को छोटा बनाना है। एंड अब देखना है यहाँ पे ऑब्जेक्ट की वजह से इसकी फर्स्ट इमेज कैसे बनेगी, तो ध्यान देना यहाँ से अगर हम रे डायग्राम बनाएं, if you take two light rays which are incident on, uh, on optical center passes undeviated and the one which is passing through, है ना, पैरेलल थी तो passing through focus of the objective, है ना, तो यहाँ पे फोकस ऑफ द ऑब्जेक्टिव बना दिया अपन ने। ये दो लाइट रेज है और इनकी वजह से एक इन्वर्टेड रियल इमेज बन रही है। बच्चों do you see an inverted real image which is the image of the first refraction, which is the image of the objective FO, है ना। इसकी focal length FO in fact कहाँ है देखना है यहाँ पे, कुछ चीज़ें अपन यहाँ पे शो कर सकते हैं कि this distance is FO, this is VO objective की वजह से image and this is UO which is object का डिस्टेंस फ्रॉम द ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो पहली इमेज कैसे बन रही, ध्यान देना, पहली इमेज रियल इमेज बन रही, इन्वर्टेड इमेज बन रही और मैग्नीफाइड इमेज बन रही है ना। तो let's not forget the purpose of the microscope कि इसकी जो इमेज है वो थोड़ी सी मैग्नीफाई होनी चाहिए, क्योंकि अपने को माइक्रोस्कोप यूज करके मैग्नीफाई करना है, ठीक है। Now second step is very interesting, ध्यान देना यहाँ पे ऑब्वियसली दो लेंसेज है तो दो इमेज बनाएंगे अपन, दो लेंसेज है तो दो इमेज बनाएंगे। बाय द वे अपने लेंसेज के अभ्यास बहुत ही सही चल रहा है, मतलब आज भी हमको एक लेंस का अभ्यास करना है, तो किसी ने नहीं देखा मंडे वाला देखकर आज शाम को nine thirty P M lens के अभ्यास में ज़रूर आएगा, मज़ा आएगा उसमें। मैं क्या बोल रहा हूँ कि यहाँ पे देखना, आपको सपोज फाइनल इमेज इन्फिनिटी चाहिए, है ना, तो यहाँ पे इस डायग्राम के ऊपर आप केस वन भी लिखना, नीचे भी लिख सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता। But what was case one? The case one was of normal adjustment. Case one is the case of normal adjustment, माने your final image is at infinity. लिखो इन चीज़ों को, फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बनने से ciliary muscles of the eyes are least strained, ciliary muscles are relaxed, yes.
यस, चमक रही है चीज़ें। अच्छा, किसी को नहीं चमक रही है चीज़ें तो वो भरतनाट्यम सीखने आया क्योंकि आपने लेक्चर वन नहीं देखा है, या फिर इस लेक्चर की शुरुआत में भी हमने ये चीज़ें दो केसेस बनते रि-, रिकॉल किया है। तो सिलियरी मसल्स रिलैक्स्ड है उस स्टेट में, मतलब फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे कैसे बनेगी, तो ध्यान दीजिएगा। फाइनल इमेज के लिए आप लोग, आ, ऑब्जेक्ट ये है, ऑब्जेक्ट से जो लाइट रेज है वो कैसे जा रही है, पोल ऑफ द आईपीस से एज इट इज अनडेविएटेड चली जा रही है and parallel to the principal axis will pass through focus on this side. So you can get the final image at infinity. Look at this diagram. And final image at infinity will keep your ciliary muscles relaxed. That is what we have understood in the last lecture. And final image infinity से आपको एक मैग्निफिकेशन मिलता है। तो मैग्नीफाइंग पावर निकाल ली। नेक्स्ट चीज अपने को यहाँ पे डायग्राम एक बार बना ले, इन्वर्टेड रियल, यस, मजा नहीं, अरे यार मजा नहीं आ रहा है ना रोहित, मजा नहीं आ रहा बेटा। आप अगर ऑफलाइन में होते मेरे सामने, बारह दस, नौ साल ऑफलाइन में पढ़ाए, और फिर ये बात <laughs> मुझे ऑफलाइन सेंटर में आके बोलते बड़ा मज़ा आता है। मिस दोज डेज। ऑब्वियसली अभी कुछ Offline Centres Unacademy के भी स्टार्ट हो चुके हैं, तो वहाँ कहीं मिलना यार रोहित, है ना। तो मेरा रेगुलर स्टूडेंट तो क्लियरली नहीं है, ये सेइंग कि सर मज़ा नहीं आ रहा है, मज़ा नहीं आ रहा है। नहीं, बाकी अपने को तो आ रहा है बच्चों, इस, इसको नहीं आ रहा है। तो जिनको मज़ा नहीं आता है उनके लिए विविध प्रकार के कार्यक्रम हम अपनी ही क्लास में चलाते हैं। कभी ऑफलाइन सेंटर पे मुलाकात हो तो आना, कभी अपनी हवेली पे आना। रोहित जी आपको इनवाइट किया जा रहा है। ऐसे दो तीन मस्खरे हर क्लास में मिलते हैं, कई बार ये थोड़े उग्र भी हो जाते हैं, आपको ये अपना क्लास फिर भी चलता रहता है, मज़ा तो आ रहा है ऑब्वियसली। तो देखें यहाँ पे ये डायग्राम बना दिया आपने, बहुत बढ़िया। या मैं भी बोर हो जाता हूँ ना, क्या है, मैं भी बोर हो जाता हूँ काफ़ी, मैं भी एंटरटेनमेंट ढूंढता हूँ, राइट। और आप ही जैसे लोग मतलब जो अपने क्लास में कभी-कभी आ जाते हैं, एंटरटेनमेंट का बेस्ट साधन है बच्चों। तो ध्यान देना, यहाँ पे अपन मैग्नीफाइंग पावर निकालना चाह रहे हैं ऑफकोर्स, है ना। हर केस में हम magnifying power, not magnification, magnifying power निकालना चाह रहे हैं। मतलब the final angle subtended by the image, let's call it beta this time. Diagram में भी देखना बीटा क्या बता रहा हूँ मैं। तो फाइनल इमेज का जो एंगल है वो बीटा है। देखो इंटरमीडिएट इमेज का भी एंगल बीटा है, इंटरमीडिएट मतलब जो फर्स्ट इमेज है, सेकंड इमेज फाइनल इमेज है उसका भी एंगल बीटा ही है, beta with the Beta at the observer, beta with the principal axis जैसा भी बोल लो, and alpha is this angle, alpha is this angle which is the angle of the initial object at the objective, ठीक है। तो ये डिस्टेंस अपन ने यू ओ लिया है। यहाँ पे ऑब्वियसली अपन कैलकुलेशन करने वाले हैं just to figure out how much is magnifying power, है ना, which is, which is beta by alpha. अच्छा, by the way jokes apart, ये चैप्टर मैं जिस तरह से आपको समझाऊँगा आप किताबों में दो दिन तक भी पढ़ के नहीं समझ पाएँगे। आप एक घंटे के लिए मेरे साथ बैठिए विद पेशेंस। Microscope Telescope पे जब JEE मेन एडवांस में क्वेश्चन आ जाता है, बढ़िया से वाट लग जाती है अच्छे से अच्छे स्टूडेंट की। तो यस, जिस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ, एक बार आप लोग डायग्राम भी बनाते रहें और सीखते रहें यार, क्योंकि किसी किताब से तुम पढ़ोगे या अदरवाइज भी पढ़ोगे, सच्ची कह रहा हूँ, लिख के दे रहा हूँ ना, ऑप्टिक्स सही है, ऑप्टिक्स इज माई फोर्टे, है ना। यस, आप लोग यहाँ पे बीटा बाय अल्फा निकालना चाह रहे हैं, तो इसको निकालने के लिए देखना अपन क्या कैलकुलेशन करेंगे। तो बीटा कितना है, डायग्राम में देखकर एक बार इक्वेशंस बनाते हैं। बीटा कितना है, तो बीटा अगर हम देखें तो बच्चों ये डिस्टेंस कितना है, मेजर जो आपको एक क्वेश्चन मैं पूछूँगा यहाँ पे वो है ये डिस्टेंस बेटा कितना है, है ना। एक बार लाइव चैट में लिखना सब लोग, ये डिस्टेंस कितना है, मतलब पोल से इस इंटरमीडिएट इमेज का डिस्टेंस कितना। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूँ मैं, है ना, बहुत ही सिंपल सवाल पूछा है मैंने यहाँ पे। इसका पहले आंसर करें। डायग्राम बना लिया सबने, केस वन केस टू दोनों बनाने यार, जल्दी से बताओ, ठीक है। तो can I say that, yes very nice, U E नहीं भाई, अरे क्या कर रहे हो तुम लोग, F E F E F E, focal length of the eyepiece पे रखा था ऑब्जेक्ट, तभी फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे बन रही है। The object is at focus of eyepiece, then only the final image is at infinity बच्चा। यस, देखना यहाँ पे कई चीज़ें आसान है कि बीटा की वैल्यू देखो कितनी है। बीटा की वैल्यू अगर हम देखें तो ये जो भी हाइट है इसकी, now let's call this, let's call this H dash, है ना, for time being let's call the intermediate image का height H dash. H dash divided by F E, एक इक्वेशन आपको समझ में आ रही है, ठीक है। एंड सिमिलरली मुझे अल्फा बताओ, विच इज दिस ट्राइंगल है, alpha in this triangle is how much, alpha in this triangle is how much. Remember that ये वाला डिस्टेंस आपका वी ओ है, ओ मतलब वी ओ मतलब ऑब्जेक्टिव का इमेज डिस्टेंस, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे अल्फा कितना होगा, अल्फा इस ट्राइंगल में देखना, alpha H dash divided by V O होगा। H dash divided by V O से अपने को एक और इक्वेशन मिल रही है। We can write this H divided by U O also, है ना, same angle alpha is equal to H divided by U O also. And ultimately आपको इन दोनों का रेशियो निकालना है, है ना। तो यहाँ पे अपन इन दोनों का रेशियो निकाल रहे हैं, मैग्निफिकेशन कितना आ रहा है, सॉरी मैग्नीफाइंग पावर, है ना। तो अब इन दोनों को इंटरचेंजेबली भी यूज़ कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। मैग्नीफाइंग पावर कितना आ रहा है, तो लेट्स डिवाइड वन एंड टू, है ना, बीटा बाय अल्फा मतलब वन एंड टू, तो एच डैश कैंसिल हो जाता है अपने पास, and V O divided by F E अपने पास एक इक्वेशन आ रही है। आ, इस इक्वेशन को और थोड़ा रिफाइन करेंगे, है ना, ऑफ कोर्स इस इक्वेशन को अपन और थोड़ा रिफाइन करेंगे यूजिंग द लेंस फार्मूला, है ना। I am using the lens formula also. Should I write it on the same page और now should I move on? I think हम सेम पेज पे लिख देंगे तो आप लोग भी लिख पाओगे। यहीं पे इसको एडजस्ट करते हैं बच्चों। एक लेंस फार्मूला भी आपको लिखना पड़ेगा फॉर ऑब्जेक्टिव, है ना। ऑब्जेक्टिव के लिए मैं यहाँ पे लेंस फार्मूला लिख रहा हूँ जिसमें वी और यू का रिलेशन आएगा हर जगह। तो how much is that? Okay, I think, uh, what we can do here is, एक बार एक काम करते हैं बच्चों, एक बार ये डायग्राम बना लो आप लोग, है ना। ये एक दो इक्वेशन जो हैं इनको हम फिर से एक बार अंडरस्टैंड करेंगे। अगर लिख लिया तो अच्छी बात है ना, यहाँ तक लिख लो। बट एक और कंसेप्ट है जिसको मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, तो भी यहाँ पे समझ में आएगा। एक बार मेक श्योर कि इसने लिख लिया, आप डन बना दो एक बार लाइव चैट में। If you have written this down and drawn the diagram, specially diagram draw कर दिया है तो एक बार डन लिख दो लाइव चैट में, तो हम इसको एक बार आगे बढ़ाएँगे, ठीक है। ओके रोहित, ओके, इसीलिए आपके जो, आपके जो विचार है, आपकी जो लैंग्वेज है उससे झलक रहा है बेटा, तो कहाँ से आ रहा है, सही है। Done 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 done, very nice. तो ध्यान देना है, थोड़ा सा ध्यान देना है यहाँ पे क्या हो चुका है सो फार। हम केस वन नॉर्मल एडजस्टमेंट बनाए हैं जिसमें फाइनल इमेज आपकी इन्फिनिटी पे होनी चाहिए। तो फाइनल इमेज आपकी इन्फिनिटी पे होने के लिए ये इन्वर्टेड इमेज कहाँ रखी होगी, ये inverted image focal length of focus of eye piece पे रखी होगी, है ना। एंड यहाँ पे आपने इसको यू ओ डिस्टेंस पे रखा है, वो सारे डिस्टेंसेस चलो पर निकाल लेंगे, है ना। And if this is the final image then I leave two three questions for you to do in homework, है ना। Normally I would ask these questions, but I will keep these two questions as a homework question. As you can see, ये क्वेश्चंस JEE में भी आए हुए हैं, बट ये बड़े आसान से हैं। तो यहाँ पे एक बार के लिए ना हम दोनों केसेस कवर कर लेते हैं, दैट इज़ द आइडिया कि हम दोनों केसेस का मैग्निफिकेशन एक साथ निकालेंगे, ठीक है ना। आप ध्यान देना यहाँ पे केस टू क्या है, केस टू भी आप ड्रॉ कर लें, इनफैक्ट केस टू को भी ड्रॉ कर लें, या ज़रूरत होगी कि नहीं, लेट्स सी। तो केस टू भी इज़ वेरी सिमिलर, एक बार दोनों को साथ में ड्रॉ कर लेते हैं बच्चों। देखना यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जिससे एक इंटर, अ, इन्वर्टेड इमेज बन ही रही है। But what is case two? Remember case two is when your final image is formed at near point, है ना। हेडिंग बनाना, case two is when your final image is formed at the near point. Near point मतलब ध्यान देना, यहाँ पे फील आएगी कि ये आपका आई पीस से फाइनल इमेज का डिस्टेंस क्या आ रहा है, डी आ रहा है, है ना। इस केस में ये डिस्टेंस आपका इन्फिनिटी ना होके डी होगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस आई पीस से फोकस और पी के बीच में रखेंगे। This is the focus of the eyepiece, this is the optical centre of the eyepiece. तो दोनों के बीच में अगर हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो फाइनली आपको इमेज कहाँ पे मिलेगा, at a finite distance virtual inverted image बनती है, याद है, inverted with respect to the initial object, but virtual image बनती है, मैग्नीफाइड इमेज बनती है। तो फाइनल वर्चुअल इमेज आपकी कहाँ पे बन रही है, नियर पॉइंट पे। ये केस समझ में आ रहा है आपको? This is the case two. दोनों केस एक साथ कर लेते हैं, दोनों का मैग्निफिकेशन एक साथ निकालें, ठीक है। <clears throat> ठीक है ना। आ, नहीं यार रोहित, एक नहीं है। <laughs> आपको फ़र्क समझ आएगा कुछ टाइम बाद। एनीवे क्वेश्चंस प्रैक्टिस हाँ करते हैं यार सलोनी, बट, आ, एक कंटिन्यूटी मेंटेन करते हैं। सुनो ना, एक, एक कंटिन्यूटी मेंटेन करते हैं और आपको क्वेश्चन में एक साथ पूछूँगा, डोंट वरी। अभी लाइक लाइन से दो तीन क्वेश्चन आएँगे, बढ़िया लेवल के भी आएँगे। I hope this case is also clear and this case is also clear where you are getting infinity पे image, case one of normal adjustment, and when you are getting image at near point, जो दो केसेस हम, आ, सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए बनाए थे। अब देखना बड़ा ही आसान चीज़ है ये। अब यहाँ से आप है ना क्या लिखेंगे, अल्फा बीटा जैसे अपन लिख रहे थे वैसी दो इक्वेशन अपन लिखेंगे। But, uh, do you remember theta naught which is the maximum visual angle? Do you remember largest angle यानी कि मैक्सिमम विजुअल एंगल की एक अपन इक्वेशन लिखे थे लास्ट क्लास में, किसी को नहीं याद है तो लिखना। Maximum visual angle, uh, subtended by the object on the unaided eye. Unaided eye जब कोई भी माइक्रोस्कोप यूज नहीं हो रहा है, अनएडेड आई पे ऑब्जेक्ट क्या एंगल बना सकता है मैक्सिमम, तो that is H by D. ये कंसेप्ट अपन ने लास्ट क्लास में किया था। एक बार शॉर्ट में देखो कैसे अगर ये, आ, आईज के सामने रखा है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट बड़ा छोटा है, रिमेंबर दैट, है ना, this is a very tiny object, obviously the angle subtended by it will be very small.
इन दैट केस उसको मैक्सिमम आप डी डिस्टेंस पर रख सकते हो, क्योंकि D distance least distance of clear vision है, तो tan थीटा या theta equal to H by D अपन ने इस तरह से एक टर्म निकाला था, है ना। साथ ही साथ अभी आप देख रहे हो दोनों, दोनों डायग्राम्स में बच्चों, दोनों डायग्राम्स में ध्यान देना, जो भी आपकी फाइनल इमेज है वो क्या एंगल थीटा डैश सबटेंड कर रही है। तो अपन ने इसको बीटा लिखा है, वैसे अब बीटा ही इसको लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। क्या बीटा एंगल सबटेंड करिए तो H dash by U E, ध्यान देना ये जो डिस्टेंस है अभी एफ ई था, बट अभी यू ई हो जाएगा कुछ। केस वन में ये डिस्टेंस एफ ई था बिकॉज फोकल लेंथ के इक्वल था, बट इन जनरल क्या मैं इसको यू ई डिस्टेंस बोल सकता हूँ? यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस केस टू में एक बार देखना, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस फोकल लेंथ से थोड़ा कम होगा। इनफैक्ट अगेन रिपीटिंग, जो इमेज आ रही है यहाँ पे वो फोकस और पोल के बीच में आए, आएगी ताकि फाइनल इमेज आपकी वर्चुअल इमेज आए, इन्फिनिटी पे ना आए, राइट। इस ऑब्जेक्ट को मैंने फोकस और पोल के बीच में रखा है, यू ई डिस्टेंस पे लेट से रखा है। तो can I write theta dash equal to, theta dash equal to H dash by U E ना, ये मेरी एक इक्वेशन। थीटा नॉट जो मेन एंगल है वो अपना एच बाई डी है ना, अनएडेड आई वाला। तो ये दो एंगल्स को अगर हम रेशियो लेंगे तो क्या अपने पास मैग्नीफाइंग पावर आएगी इन जनरल, है ना, इन जनरल। अब आप यहाँ पे लिख सकते हो, I think you should write this here itself, H dash by H and U E divided by D. U E will be there in the denominator, so D divided by U E, है ना। एक बार यहाँ तक लिख लो बच्चों, so that you will understand the next two things I am going to tell you, ठीक है ना। ये आपके पास थोड़ा सा और रिफाइन कर सकते हैं। In fact H dash by H को मैं वी डिवाइडेड बाई यू भी ले सकता हूँ, V O divided by U O भी लिख सकता हूँ। यहाँ तक कुछ चीज़ें चमक रही है क्या? डोंट वरी, अपन दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन करेंगे इनफैक्ट। और एक बार, अ, माइक्रोस्कोप समझ गए तो आपको Telescope समझ में आ जाएगा, है ना। तो this is the main point of the lecture by the way, कि एक बार आप माइक्रोस्कोप समझ जाओगे तो Telescope भी समझ जाओगे। अ, डायग्राम क्लियर है कि नहीं, सबसे पहले क्लैरिटी होनी चाहिए डायग्राम की। नंबर टू, ये दोनों एंगल्स क्लियर है कि नहीं तुम्हें, और ये जो मैंने लिखा है वो क्लियर है कि नहीं बता देना है ना। Which step you have doubt in, let me know if you have. Hmm, okay, very nice. Ranjana, Saloni, Gauri, okay. Antaryami, Shobhit, okay. ठीक है, मतलब एक बार लिख लो, even if you have a slight doubt वो निकल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं, बट एक बार लिख लिया आपने तो मेरे को संतुष्टि हो जाएगी, ठीक है ना। तो मैं ये फॉर्मूला क्या बना रहा हूँ, अब देखना यार, ये फॉर्मूला जनरल फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला दोनों केसेस का फॉर्मूला है, है ना। देखना यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, एच डैश बाय एच को मैंने height of image by height of object को मैंने, एच डैश क्या है, इमेज ऑफ द ऑब्जेक्टिव, एच डैश बाय एच को मैंने क्या लिखा है, V by U. V by U होता है फॉर्मूला for lens. What is the formula of magnification, height of image by height of object, V by U. तो V O by U O लिखा है अपन ने, I think V O U अपन ने पीछे भी शो किया था, ठीक है। D by U E clear है, डी बाई यू ई आपको क्लियर है। अब ये जो डी बाई यू ई वाली चीज है उसको केस बाय केस लिखते हैं। Now let's break this down into two cases, let's break this down into two cases बच्चों, कि डी बाई यू ई की वैल्यू डी बाई एफ ई होगी। सुनना इस चीज को, डी बाई यू ई वाली जो टर्म है वो केस वन के लिए यू ई की वैल्यू एफ ई है। नॉर्मल एडजस्टमेंट का डायग्राम देखो, when the image is at infinity the object must be kept at F E, है ना, तो डी बाई एफ ई हो जाएगा and one plus D by F E हो जाएगा for the next case, which is the second case. Second case is where D by U E की वैल्यू अपन लिख रहे हैं one plus D by F E हो जाएगी when the final image is formed at the least distance of clear vision, final image is formed at the near point, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ों को गौर करते हुए मैं फिर से लिख रहा हूँ, देखना पीछे अपन ने जो लिखा है ना, H dash by H into D by U E, ये मेरे पास आया था, ठीक है। ये फॉर्मूले को अपन ने पहले तो इसको लिख दिया V O by U O and D by F E को अपन दो तरीकों से लिख सकते हैं। डी बाई यू ई को अपन दो तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पे आप भी लिखना केस वन एंड केस टू, है ना। Magnifying power finally is equal to V O by U O into D by F E. यहाँ देखो ये समझ में आ रहा है <clears throat> और इसको लिखो, मैं यहाँ तक लिखा होपफुली, पीछे अपन ने ये लिखा था। केस वन ऐसे लिख दो, यस, एंड केस टू क्या है, V O by U O into one plus D by F, one plus D by F E is the magnifying power of the eye piece. D by U E वाली टर्म को अपन फिर से लेंस फॉर्मूला लगा के लिखें, ये मैं चाहता नहीं हूँ because we have already done this in the last lecture, कि हमने लास्ट लेक्चर में डी बाई यू ई, कोई जाके देखना, डी बाई यू की वैल्यू हमने लास्ट लेक्चर में सिंपल माइक्रोस्कोप में one plus D by F E लिखी थी, याद है किसी को? ठीक है, तो वो चीज़, वो रिजल्ट हम यूज़ कर रहे हैं। And this is nothing but बच्चों, this result is nothing but M O into M E है, M is equal to M O into M E है, ये रिजल्ट कुछ भी नहीं है। अगर आप यहाँ पे ध्यान दें, आपने आई होप लास्ट वीक के भी लेक्चर्स देखे हैं, magnifying power of two lenses कैसे निकालते थे अपन, Magnifying power of one lens multiplied by magnifying power of another lens. तो लेंसेज इन कॉन्टैक्ट हो या चाहे लेंसेज एट अ डिस्टेंस हो, ये कंसेप्ट अपन ने लास्ट लेक्चर में, लास्ट वीक के लेक्चर में पढ़ा था। अगर, अ, थोड़ी सी भी कंटिन्यूटी मेंटेन की है तो क्लिक हो रहा होगा, थोड़ी सी भी, मतलब एकदम बेसिक लेवल की। थम्स अप कर देना लाइव चैट में। यस, ये वही चीज़ है। तो ये अपना एक फॉर्मूला बन जाता है। This is my final formula in fact, है ना। This is the second formula which I will use for, इसको भी थोड़ा सा कैसे लिख सकता हूँ मैं, देखना यहाँ पे यार, ये वाला जो फर्स्ट टर्म है वो एम ओ है and one plus D by F E M E ही है। ये आप इंडिविजुअल लेंसेज का मैग्नीफाइंग पावर निकाल के मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और ये दो फॉर्मूले माइक्रोस्कोप के लिए तो यूजफुल है ही है, Telescope में भी अभी अपन यूजफुल इनको बनाएंगे। एक बार लिख लो यार यहाँ तक, केस वन केस टू आप ऐसे ही लिख लो because you have known what case one and case two is. थोड़ी आपकी रेफरेंस के लिए केस वन केस टू नीचे भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो some of these things are definitely clear, will make it more clear with some questions, don't worry. Product होता है, yes, Arvind, Sanuj, Shobhit, Arvind, Rajiv, you all agree. Shubham please don't spam बच्चा, क्या लिख रहा है तू? <clears throat> हाँ देखो ना, बिल्कुल वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो बहुत ही सीबीएसई टर्म टू के जो हमने लास्ट ईयर वीडियोस बनाए थे वो इतने मज़ेदार वीडियोस हैं, है ना। मतलब ऑफन बोर्ड के लिए कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है जो कि JEE के लिए कई बार नहीं होती है, तो उन्हें हमने कवर करने पे उस सीरीज़ में ज़्यादा टाइम दिया है। किसी ने अगर ध्यान नहीं दिया तो लास्ट ईयर हमने एक सीबीएसई टर्म टू की सीरीज़ करी थी जब टर्म वन टर्म टू हो रहे थे आपके seniors, and that is very important for you to watch for your pre boards. Yes, alright. तो see I am recalling this again क्योंकि ये लेक्चर का मेन पॉइंट है बच्चों, ये लेक्चर का क्रक्स है, as I am saying again and again कि मैग्नीफाइंग पावर अपन ने माइक्रोस्कोप की निकाल तो लिए, बट फॉर्मूला क्या आ रहा है Compound Microscope में दो मैग्नीफिकेशन आ रहे हैं। एक तो वी बाई यू अपन निकाल लेंगे जो कि आप ऑब्जेक्टिव की डिस्टेंस दे रखी होगी आपको। देखो क्वेश्चन कैसे होंगे अब मैं बताता हूँ। यू दे रखा होगा, वी आप निकाल सकते हैं क्योंकि फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव दे रखी होगी, and D by F E and one plus D by F E are two values which we have already known. D by F E is the magnifying power of eyepiece considering final image is formed at infinity, है ना। D by F E is the magnifying power of the eyepiece considering eyepiece as a single lens, considering eyepiece as a magnifying glass. देखो मैं क्या शब्द यूज कर रहा हूँ, थोड़ा सा इस पे ध्यान देना कि आप directly D by F E और one plus D by F E को आप ऐसे समझें, this is the magnifying power of the eyepiece considering eyepiece as a Magnifying glass, considering eyepiece as a simple microscope. ठीक है, तो हमने बेसिकली एक दो लेंस की प्रॉब्लम को अलग-अलग लेंस में डिवाइड कर दिया। पहले लेंस का आप कैसे मैग्नीफाइंग पावर निकालेंगे, वी बाई यू से, है ना, वी बाई यू से। वी बाई यू कैसा आता है, जो अपन ने बहुत क्वेश्चन किए हो ऑलरेडी लेंसेज के, उससे, है ना, F by F plus U भी कर सकते हैं। And D by F E one plus D by F E क्या है, considering the eyepiece as a magnifying glass, considering eyepiece as a simple microscope. चमक रही चीज़ें, कंसेप्चुअली चमक चुका है, कंसेप्ट क्लियर है। <clears throat> अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं, है ना, ठीक है बच्चा, कुछ क्वेश्चंस करेंगे, आपको और क्लियर होगा। Let's do some questions, we are doing some very simple questions. यहाँ से अपना आज का पहला सवाल चालू होता है। These are some very simple questions, एक बार पढ़ के आंसर करना, आपको फील आएगी। हम्म, तन्मय सिंह, मुझे सब्सक्रिप्शन लेना है, क्या फ़ायदा है? फ़ायदे तो बहुत हैं, अनेक है बेटा। तेरा गोल क्या है ये बता, उस हिसाब से आपको गाइड कर पाऊँगा। <clears throat> यूट्यूब पे देखो, अच्छा तो सब जगह यार, देखो यूट्यूब पे भी अच्छा है, प्लस पे भी कुछ बेनिफिट्स हैं। प्लस पे बच्चा once you pay becomes more sincere, those whoever is at plus platform, when you pay ना, जब भी इवन लाइक पेरेंट्स में भी ये भावना आ जाती है, जब वो पेमेंट करते हैं ना बच्चे की फ़ीस, तो वो पूछते हैं रेगुलरली तो कैसा पढ़ रहा है, सही पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है। टेस्ट होते हैं आपके time to time, doubt clearing sessions होते हैं, बच्चा अपने से रेगुलरली इंटरेक्ट कर रहा है, क्लास में आ रहा है नहीं आ रहा है, तो ध्यान जाता है कि क्यों नहीं आ रहा है भाई तू। वो एक कल्चर होता है बच्चा, you are paying for that environment also, right. अच्छा चलो आंसर आ चुके हैं सबके, तो आई होप सबने आंसर कर दिया है, क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चों कि magnifying power of this compound microscope is 32, given M is 32 and M E is 4, how much is M O? Question ये पूछ रहा है, तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था। 8 आपने आंसर कर दिया होगा I hope. M is equal to M O into M E, ये कंसेप्ट अपन ने lenses in contact, lenses at a distance वाले लेक्चर में लास्ट वीक डिराइव किया था, आप जाके देख सकते हो उन्हें चाहे तो। बड़ा ही सिंपल सा कंसेप्ट है ये। और 32 है, एक आपको मालूम नहीं है एम ई की वैल्यू, 4 है एम ओ की वैल्यू, बत्तीस बटे चार यानी कि 8, ठीक है। ये हो गया आपका पहला सिंपल सवाल। सेकंड सवाल देखना उतना सिंपल नहीं है। सेकंड सवाल को एक बार मेरे साथ में करिए। Compound Microscope में अब फोकल लेंथ दे रखी है सारी, है ना बच्चों, देखना ये है फोकल लेंथ किसकी, ऑब्जेक्टिव की, एंड ये फोकल लेंथ है आई पीस की, है ना, जिस ऑर्डर में लिखा होता है उसी ऑर्डर में होता है। तो फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव कितनी है, Focal length of eyepiece कितनी है? Can you note that eyepiece की focal length is greater than objective, है ना। ये चीज़ अपन ने शुरू में देखी थी कि आईपीस बड़े साइज का होता है और बड़ी फोकल लेंथ होती है। तो ये क्वेश्चन है with realistic values, previous year question है ना। Now imagine this question getting repeated every two years, हर दो साल में इस तरह का एक क्वेश्चन JEE मेन में या JEE एडवांस में, JEE एडवांस में आएगा तो थोड़ा और ट्रिकी आएगा। This is JEE main level का question. Now object is put at 1.25 centimetre away from the objective. What else is given? Question में जो भी गिवन होता है ना उनको आप रख दिया करें इस तरह की वैल्यूज में। बच्चों अगर आप वो इंसान है जो कि क्वेश्चन को बार बार पढ़ता है, मेरी आवाज़ आ रही है सबको? अगर आप वो इंसान है जो कि क्वेश्चन को दस बार पढ़ता है सॉल्व करने से पहले, तो आप ये एक नियम बना लीजिए जो मैं कह रहा हूँ, कि क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते ही साइड में वैल्यूज़ लिखते जाओ, क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते साइड में वैल्यूज़ लिखते जाओ, एंड आपको फिर क्वेश्चन दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ तक पढ़ा, वैल्यूज़ लिख ली, and final image is formed at infinity, मतलब ये केस वन की बात कर रहा है, नॉर्मल एडजस्टमेंट केस वन की बात कर रहा है। मैग्नीफाइंग पावर निकालो, नॉर्मल एडजस्टमेंट में मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला तुम्हें याद है? याद नहीं है तो ध्यान दो और यार अब निकाल लो, है ना। एमओ आपको निकालना पड़ेगा, डी बाय एफ ई आपके पास है, वैल्यूज है, बोलो, है ना। थोड़ा क्लियर हुआ क्वेश्चन? आंसर भी आ गए कुछ बच्चों के तो, बट मिक्स्ड आंसर आ रहे हैं। एक बार सब लोग अपना आंसर वेरीफाई कर लो, चाहता हूँ कि सभी लोग एक ही आंसर पे अराइव करें फाइनली, ठीक है। तो डी और एफ ई तो पता है, डी पच्चीस सेंटीमीटर होता है, एफ ई भी दे रखा है क्वेश्चन में, एफ ओ भी दे रखा है, यू ओ भी दे रखा है। बच्चों एम ओ कैसे निकालोगे? हेलो, एम ओ कैसे निकालोगे? या आप वी बाई यू करने वाले हो या आप F by F plus U करने वाले हो, मुझे बताओ। Which is the smarter method? Lens फॉर्मूले से पहले वी निकालें फिर यू, या ये कर ले डायरेक्टली। किया अपन ने क्वेश्चन इस तरह के मंडे के अभ्यास में अपन ने ऐसे क्वेश्चन किए बच्चों। यार मैग्नीफाइंग पावर ऑफ किसी भी लेंस निकालना है, वी की वैल्यू नहीं पूछी क्वेश्चन में, F by F plus U लगा दो ना आप, F by F plus F plus U यहाँ का फॉर्मूला है, F by F minus U mirror का फॉर्मूला है, दोनों फॉर्मूले याद रखने ज़रूरी है। F by F plus U मतलब फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव, दोनों प्लस है हाँ बच्चा, दोनों फोकल लेंथ पॉजिटिव है, यू की वैल्यू नेगेटिव है।
मैं काफ़ी स्लो सॉल्व कर रहा हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि आप मेरे से पहले सॉल्व करके आंसर लिख दें। हम्म। तो, आ, 1.2 डिवाइडेड बाय माइनस पॉइंट ज़ीरो फाइव है ना, तो नेगेटिव आ रहा है, ये भी नोट करो। नेगेटिव क्यों आ रहा है ये मुझे बता। यहाँ पे ये भी नोट करो कि नेगेटिव आ रहा है, एमओ की वैल्यू 120/5 ही लिख दो, एंड डी बाई एफ ई पच्चीस बटे एफ ई कितना था यार, 3 ना, ये था। तो फाइनल आंसर बता दो अब, सामने दिख रहा है आपका, लो ए बी सी डी क्या लिख रहे हैं, सी लिख रहे हैं। Is everybody writing C? Can I lock C? आपकी तरफ से सी आंसर को लॉक कर दिया जाए क्या, है ना। तो देखो यहाँ पे ये 5 हो रहा है और ये 40 हो रहा है, तो 45 जा 200 हो जाता है। तो माइनस टू हंड्रेड भी आ रहा है, ये भी नोट करो। माइनस साइन क्यों आ रहा है ये मुझे बताओ। आंसर एक बार आ रहा है कि नहीं सब देख लो यार। <clears throat> आंसर देखो ये वाला सी आंसर, कुछ बच्चे डी लिख रहे थे पहले, बट सी आंसर है, ये भी देख लो। तो ध्यान देना, किसी का अगर नहीं आया बाय चांस आंसर नहीं आ रहा तो ध्यान दो बेटा फिर से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बट ये फॉर्मूला समझ में आ रहा है क्या तुम्हें, जिसका भी आंसर अभी तक नहीं आया? यहाँ देखो ये फॉर्मूला समझ में आ रहा है कि अपन कर क्या रहे हैं, M O into M E कर रहे हैं। फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे तो एम ई की वैल्यू डी बाई एफ ई है बेटा, ठीक है। डी और एफ ई की वैल्यू तो पता है क्वेश्चन में 25 3 दे रखी है। एम ओ की वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो ऑब्जेक्टिव का डिस्टेंस दे रखा है ना। अपन अगर डायग्राम भी बनाए तो अच्छा होगा। जिन बच्चों के आंसर नहीं आते please start with the diagram now, because this is the last lecture of ray optics. I remember this is the last lecture of ray optics. जितनी वाट यहाँ पे लग सकती है उससे ज़्यादा तो आप क्वेश्चन ऑलरेडी अभ्यास में कर चुके हैं ना। तो ये ऑब्जेक्टिव का इससे डिस्टेंस है, कुछ इन्वर्टेड इमेज बन रही है, वो सब डायग्राम बनता है। तो ये जब दे रखा है तुम्हें, तो क्या तुम मैग्नीफाइंग पावर और ऑब्जेक्टिव इस फॉर्मूले से निकाल सकते हो? यहाँ पे एफ ओ और यू ओ सब्सिट्यूट करके मेरे पास एम ओ की वैल्यू ये आ गई, इसको यहाँ पे सब्सिट्यूट किया है, कुछ नहीं किया। और माइनस का क्या तात्पर्य है, एक क्वेश्चन मैंने पूछा माइनस का क्या मतलब है? हाँ जी, माइनस का मतलब है सेम साइड इज ऑब्जेक्टिव बन रहा है, यूसुफ बोल रहा है। यार माइनस का मतलब ये नहीं है, माइनस का बच्चों मतलब ये है कि फाइनल इमेज एक्चुअली इन्वर्टेड बन रहा है। आपने पीछे नोट किया ना कि दोनों ही केसेस में please see final image inverted बन रहा है, चाहे वो आपका least distance of clear vision पे बन रहा है, चाहे वो आपका इन्फिनिटी पे बन रहा है। अगर फाइनल इमेज इन्वर्टेड बन रहा है, देखो इसका ये मतलब है कि आप जो भी चीज़ देख रहे हो माइक्रोस्कोप से, be it amoeba, be it cheek cell, onion cell, जो भी चीज़ देख रहे हो आप माइक्रोस्कोप से, वो आपको इन्वर्टेड दिखती है।
And you are fine with it, क्योंकि इन्वर्टेड दिखे अमीबा या कोई भी चीज़, कोई भी एटॉमिक लेवल की चीज़, तो we can adjust with that. उसमें ऐसा नहीं कि अपसाइड डाउन दिखेगा तो अजीब लगेगा। तो यहाँ पे माइनस आ रहा है तो इस चीज़ का ख्याल रखना है। यस, माइक्रोस्कोप से चीज़ें इन्वर्टेड दिखती है, फाइनल इमेज इन्वर्टेड दिखती है। फाइनल इमेज इन्वर्टेड है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता हमें, we don't care that much कि अमीबा उल्टा दिख रहा है या सीधा। इनफैक्ट हमारे लिए दोनों चीज़ें सेम ही है, ठीक है बेटा। तो ये क्वेश्चन भी एग्जैक्टली वैसा ही है। मैं चाहूँगा कि आप इस क्वेश्चन को भी होमवर्क में ट्राई करें। एग्जैक्टली ऐसा ही है, माइक्रोस्कोप का क्वेश्चन है, दोनों की फोकल लेंथ दे रखी है, देखो एफ ओ या एफ ई में कौन बड़ा है देख लो जल्दी से, ठीक है। एंड आपको least distance of clear vision पे इमेज दे रखी है, इसको कर ले क्या अभी? आई फील कि इस क्वेश्चन को अपने को कर लेना चाहिए, वैसे भी अभ्यास में अपन और क्वेश्चंस कर लेंगे। बच्चों आप लोग एक पी वाई क्यू भी देखना है ना, आप लोग लास्ट ईयर के पी वाई क्यूज देख रहे हैं कि नहीं पता नहीं, अभी होमवर्क नहीं दे रहे, इसको अभी करना है, बट मैं कह रहा हूँ कि आप लास्ट ईयर के एक P Y Q of optical instrument भी देखना, वहाँ पे और क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ऐसे, फिर वो देखकर जब भी हम इसके, अ, अभ्यास को करेंगे उसको करेंगे। तो ये कर लेते हैं because this is a different case. Your final image is getting formed at 25 centimetres, मतलब केस 2 है ये। केस 2 में मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला आपको पता है, 1 प्लस डी बाई एफ ही लेना है, ठीक है। तो this is the peak of the lecture, मतलब ये लेक्चर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और इसे समझ लिया तो आगे का लेक्चर भी आसान है, इससे पहले वाले भी आसान है, समझ रहे हो? आपको ये फॉर्मूला समझ में आ रहा है। इसमें सब्सिट्यूट करते हैं वैल्यूज़, वैल्यूज़ क्या दे रखी है अपने को, आ, दोनों लेंसेज में कौन सा क्या है नहीं दे रखा है, बट अपने को पता है कि ऑब्जेक्टिव कौन सा होगा, आई पीस कौन सा होगा। तो ऑब्जेक्टिव कौन सा होगा, आई पीस कौन सा होगा। Objective will be 1.5 centimetre, converging lens है तो फोकल लेंथ पॉजिटिव है, दोनों की समझ में आ रही है। कन्वर्जिंग लेंस है तो फोकल लेंथ पॉजिटिव है, दोनों की समझ में आ रही है, है ना। Object is placed at 2 centimetres from the objective, UO is minus 2 centimetres given the sign convention. ये चीज़ें गिवन है एंड एमओ की वैल्यू वैसे ही निकाल रहे हैं अपन, और अभी आंसर निकाल लो यार, I don't want to write the final answer, it should come from you. Optical instrument में कम पी वाई क्यू, बट वही बात है कि आ गया तो फिर 4 नंबर तो चाहिए अरविंद।
बताऊंगा अक्षु, स्पेशल क्लास में कभी आओ, मिलो मुझे वहाँ पे, बताऊंगा बेटा। लिख लिया? आंसर नहीं लिखा यार अभी तक किसी ने, कुछ ही बच्चे लिखे हैं इनफैक्ट। सभी बच्चे आंसर लिखें। Everybody should write down the answer. See, the answer is distance between the two lenses. This is something new. This distance between the two lenses is often known as tube length. Tube length बोलते हैं इसको अपन। Distance between the two lenses को L से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस के बीच का डिस्टेंस लिखना है बच्चों, तो डायग्राम के बिना क्वेश्चन मत करना। अब ये ट्यूब लेंथ कहलाती है, एल से रिप्रेजेंट करते हैं अपन इसे। और थोड़ा सा इजी है, बट एक इक्वेशन और बनानी पड़ेगी। जैसे मैग्नीफाइंग पावर नहीं पूछा यार, माय बैड, अपन ने इस क्वेश्चन में मैग्नीफाइंग पावर पे कंसंट्रेट किया, बट वो तो अपने को पूछा ही नहीं है, है ना। आप क्या करें, देखो यहाँ पे फाइनल इमेज आपकी नियर पॉइंट पे बन रही है, फाइनल इमेज आपके इस केस में नियर पॉइंट पे बन रही। तो देखो मैंने डायग्राम बनाया, ठीक है, फाइनल इमेज नियर पॉइंट पे बना दी अपन ने। ये डायग्राम समझ में आ रहा है क्या? आप भी ऐसा डायग्राम बना सकते हैं बच्चों? क्या ऑब्जेक्टिव की इमेज इन्वर्टेड, आई पीस की image at near point D distance, and the question is asking the tube length, है ना। What the question is asking, my bad यार, एक बार मैग्निफिकेशन पे निकाल लो, since we have done all this मेहनत, एक बार मैग्नीफाइंग पावर कितनी है मुझे ये भी बता दो। F O by F O plus U, आप मैग्नीफाइंग पावर बता दो, ए बी सी डी मत बताओ मुझे, एक काम करो ए बी सी डी मत बचाओ, बताओ मुझे मैग्नीफाइंग पावर बता दो इस क्वेश्चन में। आई थिंक मैंने क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं, इस वजह से we have, at least I have digressed. 1.5 divided by 0.5 is minus 3, ठीक है, तो magnifying power of objective is minus three. Eyepiece की कितनी आ रही जल्दी से बताओ और मुझे मैग्नीफाइंग पावर बताओ। क्वेश्चन में मैग्नीफाइंग पावर अपने को अगर पूछी है तो कितनी आएगी? Alright, that is 4 plus 1 5 and minus 15 is the answer of magnifying power. समझ में आ रहा है? ठीक है ना। आई थिंक ये आपको कैलकुलेशन कुछ समझ में आ रही है, तो माइनस फिफ्टीन आ रहा है। एक काम करते हैं, the tube length concept is this, इसको U V O and U E कितना होगा वो दोनों निकाल के आपको ऐड करना पड़ेगा, है ना। तो ट्यूब लेंथ यहाँ पे देखना is V O plus U E, है ना, मॉड वैल्यूज।
और वो चीज़ आप आंसर करना कमेंट्स में, आंसर करना कमेंट्स में after this lecture is over. By the way उसका भी आंसर बता देते, वो आंसर है अपना डी, ठीक है। तो एक दो बच्चों का डी आंसर भी आ गया, वेरी नाइस। बट, uh, एक काम करते हैं कि इस चीज़ को आप लोग निकाल के एक बार कैलकुलेट करना, and minus fifteen is the answer I was looking for, क्योंकि अपन मैग्नीफिकेशन निकाल रहे हैं इसमें। माइनस फिफ्टीन यहाँ पे आ चुके हैं कई बच्चों का, ठीक है। Yusuf Ganga, you guys are writing that, very nice, ठीक है। मैं आई अंडरस्टैंड कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही है। ट्यूब लेंथ कैसे निकालना है, अगर जैसे डिस्टेंस बिटवीन द लेंसेज पूछा है तो आप दोनों के लिए लेंस इक्वेशन लिखोगे, दोनों के लिए लेंस फॉर्मूला लिखोगे, इसके लिए वी ओ निकालोगे, इसके लिए यू ई निकालोगे, है ना। दो लेंस फॉर्मूले के बाद आएगी यार। थोड़ा सा अपन इस क्वेश्चन में ही डाइग्रेस हो गए, बट चलो ठीक है, not a total waste, because main cheese magnifying power अपन ने निकाली, ठीक है। फटाफट से आते हैं Telescope पे बच्चों, आते हैं फटाफट से Telescope पे, जो कि कंसेप्ट एकदम सिमिलर है और आसान भी है एज आई एम सेइंग। एक बार हेडिंग बनाना, Telescope में क्या होने वाला है। देखो तो Telescope में you are going to basically look at something which is a distant object, है ना। Telescope के लिए आप डिस्टेंट ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं या डिस्टेंट ऑब्जेक्ट के लिए Telescope यूज़ करते हैं, जैसे कि स्टार हो सकता है, प्लैनेट्स हो सकते हैं, ट्री हो सकता है, माउंटेन हो सकता है। तो उसके लिए आपने इस तरह का Telescope शायद कभी यूज़ किया हो जब आप किसी ऐसी घूमने वाली जगह पे जाते हैं और उसमें Telescope से आपको फार ऑफ चीज़ें दिखती है, जैसे कि आप मून भी देख सकते हैं अगर आपके पास एस्ट्रोनॉमिकल Telescope है, राइट। तो यहाँ पे भी दो लेंसेज होते हैं, astronomical telescope and terrestrial telescope. दो केसेस में इसको अपन पढ़ेंगे, दोनों काफ़ी सिमिलर है। एक को पहले समझ लो, एस्ट्रोनॉमिकल Telescope, इसमें भी क्या होने वाला है, ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस, ठीक है बच्चों, objective and eyepiece. Eyepiece is the lens with smaller focal length. तो आप ऐसा क्रूड डायग्राम बनाना, आपने जो भी टेलीस्कोप्स देखे हैं आई एम श्योर वो इस शेप के आपने देखे हैं, है ना। मतलब कभी मूवीज में देखा होगा, कभी आपने ऐसे कार्टून्स में देखा होगा, आई एम श्योर, ठीक है ना। क्या आपने वो चीज़ नोट करी है कि किसकी साइज़ बड़ी होती है, किसकी साइज़ छोटी होती है बच्चों? Objective is having the larger aperture here and larger focal length. Focal length of objective is greater than focal length of eyepiece. Do you note this? Which is exactly a reverse of what we have learned in a microscope. Microscope में इसका जस्ट उल्टा था, Telescope में ऐसा। साथ ही साथ इनकी साइज के बारे में अपने को पता है कि this is having a large aperture, aperture मतलब size, and this is having a small aperture.
दिस रिमाइंड्स मी कि अपने को last lecture of wave optics में भी, अभी इसके बाद वेव ऑप्टिक्स चालू करेंगे सैटरडे से हम, last lecture of wave optics में भी हमें, अ, ये चीज़ें फिर से दोहरानी पड़ेगी, स्पेशली अपने को जो एस्ट्रोनॉमिकल Telescope से जो, अ, जो भी चीज़ें दिखती है उसके बारे में रिजॉल्विंग पावर के भी कुछ फॉर्मूले डिराइव करने पड़ेंगे। These are like all important concepts, ठीक है ना। यूजुअली क्या होता है, बच्चे एक दो लेक्चर शुरू के देख लेते हैं, लास्ट के लेक्चर देखते ही नहीं, उनको लगता है उससे थोड़ी क्वेश्चन आते हैं। JEE वाले उल्टे हैं कि लास्ट लेक्चर तो कम ही बच्चे पढ़ते हैं, सिंसियरिटी से कम ही बच्चे पढ़ते हैं, कंसिस्टेंटली कम ही बच्चे पढ़ते हैं, तो लास्ट लेक्चर के ही कंसेप्ट पूछे जाते हैं। आप चाहे तो पेपर उठा के देख लो, राइट। ये कंसेप्ट बड़े इंपॉर्टेंट है। Large focal length and large aperture किसका होता है बेटा? ऑब्जेक्टिव का large aperture large focal length होती है। आई पीस की small aperture small size and small focal length, ठीक है। तो ये एस्ट्रोनॉमिकल Telescope का एक डायग्राम, रे डायग्राम बनाएँगे अब हम यहाँ पे। This is objective which is closer to the object. Objective किसी प्लैनेट की तरफ पॉइंटेड है, लेट से, लेट से वो प्लैनेट जुपिटर है बच्चों, जुपिटर पी क्यू दो पॉइंट से यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है। P Q is the object का, uh, location which is at infinity. अगर यहाँ से लाइट रेज आ रही है इन्फिनिटी से, उसकी इमेज कहाँ बनेगी बच्चों? Light rays are coming from infinity, देखना उनको कैसे अपन शो करते हैं, कई बार ब्रोकन इस तरह से अपन शो करते हैं। Light rays are coming infinity से, तो पैरेलल आ रही है एक दूसरे से, एक दूसरे से पैरेलल आ रही है। तो ये ज़रूरी नहीं है बच्चों को वो प्रिंसिपल एक्सिस से भी पैरेलल है, है ना। देखना यहाँ पे एक और केस जो अपन ने मिरर में भी ड्रॉ किया था, आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग केस है ये कि when the light rays are coming parallel to each other but not parallel to principal axis, how do you form its image? Image obviously focal plane में बनेगा, है ना, फोकस पे नहीं बनेगा बच्चों। Image usually parallel to the principal axis आती है तो फोकस पे पॉइंट इमेज बना देते हैं, बट ध्यान देना यहाँ पे कि image is coming from here, this point Q से ही आ रही है, and then they are getting formed in the focal plane. Image is getting formed in the focal plane. It's a real image, of course, a real inverted image, of course, but the image is formed in the focal plane. तो फोकल प्लेन का मतलब क्या, थोड़ा समझना इस चीज़ को यार। Q पॉइंट का इमेज अपन ने बताया यहाँ पे Q dash, and similarly P point का इमेज यहाँ पे P dash. So P dash Q dash is the inverted image of, uh, object PQ. And finally अगर आप इसको केस वन की हेडिंग में पढ़ रहे हो तो अभी डायग्राम बनाना। केस वन क्या है, final image at infinity.
Final image at infinity. और देखना ये बड़ा आसान केस है क्योंकि फाइनल इमेज इन्फिनिटी के लिए आपने ऑब्जेक्ट, इंटरमीडिएट ऑब्जेक्ट को कहाँ रखना है ये बताओ। नॉर्मल एडजस्टमेंट के लिए इंटरमीडिएट इमेज को कहाँ रखना है बच्चों? इंटरमीडिएट इमेज को यहाँ से भी एफ ई पे रखना है। This is F E, this is F O, look at this, this is F O, this is F E, and your final image will be at infinity. Observer is over here, ठीक है, final image is at infinity. Yes, so I think this is one diagram you should draw right now. Telescope, telescope में भी दो केसेस बनेंगे बच्चों, of course, case 1, case 2, but can you draw this? Can you draw this? हाँ जी, रिफ्लेक्शन कैसे होगा भाई? हेलो, आ, जो लड़के 5 मिनट पहले लेक्चर में एंटर हो रहे हैं कृपया सुने, सिर्फ बोले ना चीज़ें। 5 मिनट पहले तो लेक्चर में एंटर हो रहे हो और फिर तुम बोल रहे हो कि क्या होगा क्या होगा। Anyway, so look at this, uh, diagram. ये डायग्राम ज़रूर बना लेना, आपको कई चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें डायग्राम में सीखने को मिलती है। यू हैव नो आइडिया तो कितनी सारी चीज़ें डायग्राम में सीखने को मिलती है, राइट। तो ये डिस्टेंसेस भी बता दो, F O and F E, ठीक है ना। अब देखना, final angle subtended by the image and angle subtended by the object on the eye, object on the unaided eye, है ना। यहाँ पे देखना अपन क्या कर रहे हैं कि अगर आप जुपिटर को सिर्फ अपनी आँखों से देखते हैं, बिना किसी Telescope को यूज़ करे जुपिटर को आप अपनी आँखों से देख रहे हैं, angle subtended by that on your eye, या फिर यहाँ पे ऑब्जेक्टिव भी रख दिया, एक ही बात है कि वो ऑब्जेक्ट इतना दूर है, तो ऑब्जेक्ट इज सो फार अवे कि वो जो एंगल सबटेंड कर रहा है ऑब्जेक्टिव पे और अपनी आँख पे वो सेम है, right. Alpha is the angle subtended on the unaided eye, angle subtended on the unaided eye, समझ में आ रहा है? Yes. And is beta the angle subtended by the final image on the eyepiece?
फाइनल इमेज आपकी इन्फिनिटी पे है, तो final image and also intermediate image दोनों सेम ही एंगल सबटेंड कर रही है। ये ज्योमेट्री बनती है, dotted lines as well as the intermediate image both are subtending beta angle here. Let's assume the intermediate image to be having h dash, h dash height. मैं क्या लिख पाऊंगा, ध्यान देना, आपको भी लिखना है सिर्फ, आ, alpha is equal to h dash by F O, beta is equal to h dash by F E. Diagram में देख के एक बार देख लिख लो। और एम कितना है मुझे बता दो। एम यानी कि magnifying power, angular magnification which is beta by alpha, कितना आता है लिख दो लाइव चैट में, मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको भी समझ में आ गया है। डन डन। हेलो भाई, हेलो नीरज, कैसे हो भाई? बाइनोक्यूलर्स है उसका भी अलग होता है क्या? यस, उसमें एक चेंज होता है यूसुफ, उस पर अपन डिस्कस करेंगे। But yes, major working of any telescope is this. Even if you have a binocular, your objective will be of larger size and eyepiece will be of smaller size. Yes, binocular देखो मेरे पास भी है। ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव यानी कि जो ऑब्जेक्ट की तरफ पॉइंटेड होता है उसकी साइज बड़ी है और आई पीस छोटी है। चमक रहा है? This is a binocular. Objective जो कि ऑब्जेक्ट की तरफ रहता है वो बड़ी साइज का है, आई पीस छोटी साइज का है। ये आपको भी पता होगा, मतलब डिज़ाइन तो सभी को पता होता है। इससे मैग्नीफाइंग पावर आती है अच्छी खासी कुछ। ठीक है, बर्ड वॉचिंग के लिए रखता हूँ मैं ये, समझ रहे हो? Bird watching. Actually in IIT Bombay we used to have bird watching camps, because if you don't know, IIT Bombay एक सैंक्चुरी के पास में है, राजीव गांधी नेशनल पार्क के जस्ट बगल में है। कई बार हमें पैंथर्स भी विजिट करते थे पूछने के लिए पढ़ाई वढ़ाई कैसे चल रही है। पेरेंट्स भी आते थे और कभी-कभी पैंथर्स भी आ जाते थे कैंपस में, just to ask how we are doing. By the way, उन्होंने JEE क्वालिफाई किए बिना एडमिशन लिया आईआईटी, वो भी आईआईटी बॉम्बे में। <laughs> Yes, there were many birds also there. That was something we picked up in the campus. All right. Chalo, very nice. Arvind Gauri have written the answer. I'm be, I've been asking. FO by FE, beta by alpha, FO by FE आ जाता है। तो ये हो गया आपका डायरेक्ट आंसर, अ, मैग्नीफाइंग पावर का फॉर केस 1। ये अपन ने केस 1 कर लिया बच्चों यहाँ पे कंप्लीट। केस 2 के लिए भी जल्दी से बना देते हैं, फिर अपना लेक्चर ख़त्म करते हैं फटाफट, ठीक है। नहीं यार वो सब हम नहीं करते, देखो।
वो हरकतें हम नहीं करते, वो आप कर सकते। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट का केस फिर से देख लो। Normal adjustment, final image is formed at infinity, final image का एंगल और इंटरमीडिएट इमेज का एंगल बीटा है, ऑब्जेक्ट का angle subtended is alpha, beta by alpha की वैल्यू आपने आई थिंक लिख ली है F O by F E. ठीक है बच्चा, एक चीज़ और ऐड कर लो, बीटा बाय अल्फा यानी कि magnifying power minus F O by F E भी लिख लो। We are introducing a negative sign knowingly because अपने को पता है कि इन्वर्टेड इमेज बन रही है, इन्फिनिटी पे जो भी इमेज बन रही है अपने को पता है इन्वर्टेड इमेज बन रही है। हम क्या बोल रहे हैं कि बीटा बाय अल्फा नेगेटिव भी है, है ना, मैग्नीट्यूड तो एफ ओ बाय एफ ही है, बट मैग्नीफाइंग पावर को एक माइनस साइन और इंट्रोड्यूस करके लिख लो। Minus sign is suggesting that final image is inverted with respect to object. And is that fine? Uh, can you have final image inverted with respect to object for astronomical telescope? अगर आप जुपिटर को देख रहे थे और आपको Telescope में उल्टा जुपिटर दिख रहा है तो आपको कोई विशेष फर्क पड़ रहा है क्या? नहीं, राइट। तो when you use most of these astronomical telescopes, the image gets inverted, but not in the new age ones. I think they have a mechanism to correct the image, but final image inverted होती है और फ़र्क नहीं पड़ता अगर हम मार्स को, जुपिटर को या इवन मून को उल्टा देख रहे हैं तो। समझ आ रही बात? तो देखना ये हो गया नॉर्मल एडजस्टमेंट का केस। ठीक है बेटा, आ जाते हैं इस केस टू पे। केस टू का भी डायग्राम बनाते हैं। देखना डायग्राम कैसे बना रहे हैं हम, जो भी लाइट रेज आ रही है ना इससे, whatever light rays are coming ना, they are coming from infinity, है ना। तो एक आपकी पोल पे यानी कि ऑप्टिकल सेंटर पे इंसिडेंट करते हुए, और देखो इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, telescope, why is it easier? Did you notice why is telescope easier बच्चों? क्योंकि आप जो पहली इमेज बना रहे हैं वो कहाँ बना रहे हैं, फोकल प्लेन ऑफ ऑब्जेक्टिव में, है ना। ऑब्जेक्टिव के फोकल प्लेन में पहली इमेज हमेशा बनेगी, हमेशा बनेगी, और इन्वर्टेड इमेज बन रही है ऑब्जेक्टिव के फोकल प्लेन में। फोकल प्लेन मतलब it's a plane which is perpendicular to principal axis passing through objective, right. इस प्लेन में इमेज बन रही है ऑब्वियसली। पी क्यू की P dash Q dash image है ये, ठीक है। अब देखना यहाँ पे थोड़ा सा आपको केस टू में क्या ध्यान रखना है कि फाइनल इमेज नियर पॉइंट पे बनानी है, फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे नहीं बना रही है। उससे क्या हो रहा है, उसमें एंगुलर मैग्निफिकेशन और बढ़ जाएगा। ये हम किस चक्कर में करते हैं, केस टू हम इसलिए लगाते हैं कि मैग्नीफाइंग पावर थोड़ी सी बड़ी हुई मिले हमको, बेटर मिले। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, फाइनल इमेज इन्फिनिटी पे ना बने, फाइनल इमेज नियर पॉइंट पे बने, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, you can keep this object between the focal plane of eyepiece and pole of the eyepiece. Yes, this distance, let's call it UE, is definitely less than FE. मतलब FE यहाँ पे कहीं पे होगा, आईपीस का फोकस यहाँ पे कहीं पे होगा और PE यहाँ पे है, दोनों के बीच में आपने कहीं पे ऑब्जेक्ट को रखा है। चमक रहा है यहाँ पे, ध्यान देना एक बार, आईपीस का फोकस और पोल के बीच में अगर आपने ऑब्जेक्ट को रखा है तब जाके उसकी एक वर्चुअल इमेज बनती है on the same side as object. That virtual image we are saying is let's say getting formed at d distance. पहली इमेज रियल है, this is the virtual image obviously at d distance. ठीक है, in this case we need to find again the value of beta. Alpha is same by the way, alpha will be same. Beta निकालते हैं और यस इस केस में फाइंड आउट करते हैं। एक बार डायग्राम बना लेना। रचित समझने की कोशिश नहीं, तू रचित पहली बार क्लास में आया क्या? जैसे रचित एक कमेंट लिख रहा है यहाँ पर, सर तो पूरा ही एक्सप्लेन नहीं करते हैं। ओके रचित, यार रे ऑप्टिक्स के लास्ट लेक्चर में आके अगर तू कमेंट छोड़ देगा तो उससे तो ज़िंदगी में कभी भी किसी भी टॉपिक में समझ नहीं आएगा बेटा। Consistency is the key. Ray optics का लास्ट लेक्चर है, आई हाईली एक्सपेक्ट कि आप लोग पिछले लेक्चर देख के यहाँ पे आए, वरना तो लास्ट लेक्चर में क्या ही समझ आएगा भाई, तू बीच से देख रहा हो। I did not see you in the initial part of the lecture, Rachit, am I right? एकदम बीच में से कहीं से भी शुरू करके तो कुछ भी कभी भी समझ नहीं आएगा। आई डू एक्सपेक्ट कि देखो समझ में आ जाएगा। ये रे ऑप्टिक्स जैसे टॉपिक का लास्ट पार्ट है ये, am I right? Anyway, so there are certain things you need to pay attention to बच्चों। There are certain things before we do, before we make the final calculations, you need to pay attention to. So let's make, uh, some points clear, ठीक है। जैसे UE की वैल्यू अपने को यहाँ पे यूज़ करनी पड़ेगी, मतलब ध्यान देना अपना एम क्या है, मैग्नीफाइंग पावर निकालना। बीटा की वैल्यू कितनी आ रही है, बीटा की value U E divided by P, P dash Q dash है ना, जिसको एच डैश बोल रहे थे अपन। तो एच डैश के बजाय मैं इसको क्या लिख रहा हूँ, पी डैश क्यू डैश लिख रहा हूँ, एंड यू ई की बजाय मैं क्या लिख रहा हूँ इसको, I am writing this as P dash E, है ना। तो आप लोग भी लिखना एक बार ये वैल्यूज।
बीटा की वैल्यू, अल्फा की value, alpha is simple, alpha is always been simple. ये डिस्टेंस आपका एफ ओ है, एक बार लिख लेते हैं इसको भी, ठीक है। तो ये दो इक्वेशंस देखना और मैग्नीफाइंग पावर निकालने के लिए इनको हम डिवाइड करेंगे और, आ, बीटा मतलब कि डिनोमिनेटर में पी डैश ई आ जाएगा। तो यहाँ तक एक बार इक्वेशन थ्री मार्क करके लिख दो, हमें इसे एक और इक्वेशन से थोड़ा सा नैरो डाउन करना पड़ेगा। But I think our most of the work is done, most of the lecture which is about telescope also is done. तो आप एक बार यहाँ तक लिख लें, डन, ठीक है। Rachit, care to disagree? Okay, Sanuj, Gauri, Rajiv, Arvind, इन बच्चों को तो समझ में आ चुका है। रंजना, नहीं, ठीक है। तो डायग्राम बनाना, ये इक्वेशंस लिखना। और मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे तो एफ ओ आ गया था, एफ ई आ गया था, पीछे अपन ने देखा केस वन में यहाँ पे एफ ई आ गया था, पिछला केस वो सिंपलर, ये वाला डिस्टेंस एफ ई आ गया था, ये भी सिंपल ही है, but P dash E distance को अपने को थोड़ा सा लिखना पड़ेगा लेंस फॉर्मूले से। पी डैश ई को अपने को लेंस फॉर्मूले से, यहाँ पे देखो वही लिखा हुआ है, एक बार अपन ने लिख लिया ये चीज़ तो, but P dash E distance के लिए ध्यान देना अपन क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लेंस फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं। थोड़ा सा ध्यान देना, पी डैश ई डिस्टेंस, आ, क्या है, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, और माइनस पी डैश ई लिख दूँ मैं इसको क्योंकि ये नेगेटिव है, तो ध्यान देना लेंस इक्वेशन लिख रहे हैं अपन आई पीस के लिए। आई पीस के लिए फाइनल इमेज कहाँ पे बन रही है, डी डिस्टेंस पे बन रही। फाइनल इमेज कहाँ पे बन रही है, माइनस डी पे बन रही है, है ना। एंड ऑब्जेक्ट आपने कहाँ पे रखा हुआ है, माइनस ई पी डैश, चमक रहा है। उनको जब हम लेंस इक्वेशन में सब्सिट्यूट कर रहे हैं, क्या अपने पास आता है, आप भी इसको लिखना, आप भी इसको लिख लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। आपने ये चीज़ें लेंस फार्मूला कई बार लगाया है। तो इमेज अगर माइनस डी पे बन रही तो ऑब्जेक्ट कहाँ पे बन रही है, और this is eye piece. One by P dash E की वैल्यू वैसे यहाँ से one by F E plus one by D आ गई है। तो ये इक्वेशन अगर मैं बीटा में सब्सिट्यूट कर दूँ, मेरे पास बीटा की एक इक्वेशन आई थी, तो फाइनल इमेज मेरे पास, फाइनल, अ, इक्वेशन मेरे पास आ जाएगी। पीछे क्या था अपने पास, F O by P E dash, F O by ठीक है, F O one by F E plus one by D, ठीक है। तो this is in fact the final formula. दोनों केसेस के फॉर्मूले अपन ने डिराइव कर लिए। अभी एक बार देख के लिख लो, एक्सप्लेन आप तभी देखो, मतलब आप अगर इसको लिख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। I don't think there is a problem, but फिर भी इनकेस कोई डाउट है तो बताना। तो ये अपना दो केसेस हो जाएगा, फिर then we can do some questions also. All right, all right, very nice Ankit, keep following these lectures. ठीक है बच्चा, शुभम लिख लिया, अंतर्यामी लिख लिया है। All right, very nice. देखो दो फॉर्मूले अपन ने दोनों केसेस के लिए बनाए हैं। एक बार रिकॉल करवा दूं क्या हो रहा है अपने पास। सेकंड केस के लिए अपन ने beta by alpha F O one by F E plus one by D लिखा है। इसको दो तीन तरीके से लिख सकते हैं। देखो इस मैग्नीफाइंग पावर को आप F O F E plus D upon F E D भी लिख सकते हैं। What is this, taking the LCM, F E D का एलसीएम ले लिया मैंने यहाँ पे, न्यूमरेटर में एफ ई प्लस डी। अच्छा लिख लेना, सुनो मेरी बात, फॉर्मूले को लिख ज़रूर लेना। You will not find these formulae in any book that with that clarity, है ना। मतलब आपको मिल तो जाएंगे फॉर्मूले, बट वही बात है कुछ किताबों में कुछ चीज़ें अलग अलग तरह से दे रखी। आप एक बार इनको लिख ज़रूर लेना बच्चों, डायग्राम बना के लिख लेना, मतलब आपका टॉपिक हो गया यार, बड़ा बड़ा सा टॉपिक हो गया। आप चाहे इसको ऐसे लिखो, चाहे आप इसको ऐसे लिखो, एक माइनस साइन और इंट्रोड्यूस कर देंगे, समझ में आ रहा है। जस्ट लाइक केस वन, एक माइनस साइन आपको क्या बता रहा है, that final image is inverted, final image inverted है, ठीक है। बट ये वैल्यू जो है, इज इट, आई थिंक दोनों केसेस यहाँ पे एक जगह पे भी बता देंगे। मैंने यहाँ पे शायद नहीं लिखा है, एक स्लाइड पे मेरे को लिखना चाहिए दोनों केसेस एक साथ भी। बट मैं क्या बोलूँ कि लेट मी जस्ट राइट ना, केस नंबर वन का फॉर्मूला क्या था, नॉर्मल एडजस्टमेंट का मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या था, minus F O by F E, है ना। और सेकंड केस नियर पॉइंट का मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला क्या है, ध्यान दो, मैग्निफिकेशन अभी जस्ट आपने क्या लिखा, F O by F E into F E plus D by D. So can I say, can I say this can be written like this, this is something greater than the first case, one plus D by F E, one plus D by F E by D. हाँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट। जैसे हम क्या करते हैं, एक चीज़ नोट करना, इसको ऐसे भी लिख लेना, सुनो अपने ऐसे और ऐसे और ऐसे भी लिख लेना इस फॉर्म में। हम क्या करते हैं कि जो हमारा जो माइक्रोस्कोप वाला केस है one plus D by F E, कई बार वो एज इट इज़ लिख देते हैं, but one plus F E by D है ना, please check the calculation, one plus F E by D है, one plus F E by D है। मैं थोड़ा सा इसको और एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये यहाँ तक आपने लिखा है डेफिनेटली, इसको नेक्स्ट पेज पे मैं लिख रहा हूँ।
मेरे पास क्या आया, F O one by F E plus one by D, है ना बच्चों। यहाँ देखो तो मैं कह रहा हूँ इसको एलसीएम लेके भी लिख सकते हैं, एफ ई को कॉमन भी ले सकते हैं। And when we write it like this, sometimes when we recall the formula no, हम डी बाई एफ ई लिख देंगे क्योंकि अपना माइक्रोस्कोप का formula one plus D by F E था सेकेंड केस का, याद वो आपको नहीं करना है। And F O by F E minus sign के साथ one plus F E by D, ये दो फॉर्मूले समझ में आ रहे हैं सभी को? आपने आई होप ये फॉर्मूले लिख लिए हैं, एक बार लिख लो, मतलब take your time to write this down in various forms, ताकि आपको सारी फॉर्म से कंफर्टेबल हो जाए। कभी किसी किताब में ये फॉर्म दिखे तो आपको ये नहीं हो कि भाई हमने ये नहीं पढ़ा था, है ना, हमने हर चीज़ पढ़ी बच्चों, किसी किताब में किसी भी लेवल तक हो हमने हर चीज़ पढ़ी, बट वही बात है कि आपको यहाँ पे एक बार लिख लेना है ताकि रिकॉल हो जाए, ठीक है। अब ध्यान दो, यहाँ पे एक tube length, length of the telescope, जिसको ट्यूब लेंथ भी बोलते हैं, length of the telescope is the length between the objective and the eyepiece, L से रिप्रेजेंट करते हैं इसको। ऑब्जेक्टिव, अब देखना Telescope में क्या हो रहा है कि ऑब्जेक्टिव की इमेज हमेशा एफ ओ पे बन रही है ना, और ये वाला डिस्टेंस पी ई डैश है, पी डैश ई भी बोल सकते हैं। F E plus P E dash को अपन क्या लिख सकते हैं दो केसेस में। फर्स्ट केस सिंपल है, ये वाला डिस्टेंस एफ ई था क्या बच्चों, सुनो रिकॉल करो, फर्स्ट केस ये डिस्टेंस एफ ओ है और ये एफ ई था क्या, length of the tube first case में F O plus F E हो जाती है, एक बार लिख लेना along with this formula. Normal adjustment के लिए length of the tube is F O plus F E, क्योंकि डायग्राम रिकॉल करो, ये एफ ओ था, ये एफ ई था फर्स्ट केस में। सेकेंड केस में ये एफ ई नहीं है, सेकेंड केस में पी ई डैश की वैल्यू अपन ने F E D by F E plus D निकाली है। सेकेंड केस का भी फॉर्मूला एक बार देखो, और यहाँ देखो F O plus P E dash है ना, तो F E D by F E plus D हो जाता है। ये बात क्लियर है क्या? ठीक है, तो ट्यूब लेंथ का भी स्टैंडर्ड फार्मूला है ये, जो कि आप जब माइक्रोस्कोप में पूछा जा रहा था तो कैसे निकाल रहे थे, दोनों को ऐड करके, है ना, दो बार लेंस फार्मूला निकाल के निकाल रहे थे, बट अभी आप यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं, अगर एक बार लिख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। All right, I think we are almost done with this, है ना। And as I said, telescope अपने को दो टाइप के करने हैं। दूसरा telescope is the terrestrial telescope. अभ्यास कल है बेटा, नहीं आज ही है, आज शाम को है। हाँ अनुज यू आर राइट।
अभ्यास के लिए आपको आ, अभी मैं जस्ट बताऊंगा, don't worry, five minutes, give me five minutes, मैं आपको बताऊँ। तो ये लिख लिया है तो इनफ है, this is good enough, this is all you need to write. Now what you don't need to write is terrestrial telescope, आपको नहीं लिखना है ये चीज़, बट आपको ये समझना है कि क्या अंतर आ जाता है। तो ध्यान देना, टेरेस्ट्रियल Telescope में दिक्कत आ जाएगी अगर आप फाइनल इमेज को इन्वर्टेड देख रहे हैं तो। टेरेस्ट्रियल मतलब जो ऑब्जेक्ट्स आप अर्थ पे ही हैं और देखना चाह रहे हैं, जैसे कि आप किसी माउंटेन को देखना चाह रहे हैं, आप किसी ट्री को देखना चाह रहे हैं और बाइनोकुलर से देखना चाह रहे हैं, कैसे भी देखना चाह रहे हैं, तो फाइनल इमेज अगर इन्वर्टेड होगी तो प्रॉब्लम हो जाएगी। That is a problem not with astronomical telescope, क्योंकि एस्ट्रोनॉमिकल Telescope में उल्टी इमेज देखे कोई दिक्कत वाली बात नहीं। टेरेस्ट्रियल ऑब्जेक्ट्स के लिए, like for a tree if you are watching it inverted, that will be a problem. So how to correct this problem? To remove this difficulty, you just add a convex lens of focal length f in between the objective and the eyepiece. मतलब आपके पास ऑब्जेक्टिव था, आपके पास आई पीस था, बट उनके बीच में अगर एक करेक्ट करने के लिए लेंस डाल देंगे तो आपको जो इन्वर्टेड इमेज मिल रही थी, डायग्राम में ध्यान देना, पी डैश क्यू डैश जो इन्वर्टेड इमेज थी उसको अपराइट करने का मौका मिल जाएगा, उसको इरेक्ट करने का मौका मिल जाएगा, P dash P double dash Q double dash, तो दैट फाइनल आई पीस से जो इमेज मिल रही है आपको, चाहे वो नियर पॉइंट पे मिल रही है, यहाँ पे नियर पॉइंट वाला डायग्राम है, चाहे वो आपको इन्फिनिटी पे मिल रही है केस वन, लेकिन आपको P triple dash Q triple dash की जो इमेज है वो आपको अपराइट मिल जाएगी। तो that is the only thing this convex lens is doing. Please also understand कि ये convex lens of focal length F है, लेकिन इसका ऑब्जेक्टिव मैग्नीफाई करना नहीं है, है ना, इसका ऑब्जेक्टिव है सिर्फ इमेज को अपराइट कर देना है, है ना। एक और एग्जांपल देखना, देखना यहाँ से ऑब्जेक्ट बहुत दूर है तो लाइट रेज ऐसे ब्रोकन बना देते हैं अपन। ऑब्वियसली फर्स्ट इमेज कैसे बन रही है, focal plane of the objective में इन्वर्टेड बन रही है। This is the image of the tree, but you have to correct it by placing one more lens, erecting lens भी बोलते हैं इसको, है ना। And the only role of this intermediate lens is to invert the image and not to magnify. Although अपने को मैग्नीफाई करने के लिए दो लेंस यूज़ हो रहे हैं, बट इसको सिर्फ करेक्शन के लिए यानी कि इन्वर्ट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, और फाइनल इमेज आपको इन्फिनिटी पे या डी डिस्टेंस पे जैसे यहाँ पे भी दिख रही है वैसे आपको दिख जाएगी। समझ में आ रहा है डायग्राम? तो अगर आपको अब डायग्राम समझ में आ रहा है then tell me what is the magnifying power in both cases, what difference will happen in the tube length.
ट्यूब लेंथ में कोई डिफरेंस आ जाएगा क्या, और मैग्नीफाइंग पावर के फॉर्मूले में भी कोई डिफरेंस आ जाएगा क्या? देखना, अगर ये सिर्फ इमेज को इन्वर्ट कर रहा है, मैग्नीफाई नहीं कर रहा है, तो इस ऑब्जेक्ट को कहाँ रखेंगे, टू एफ पे रखेंगे, इसकी इमेज भी टू एफ पे बनेगी। क्या आप ये, ये समझ पा रहे हैं कि फिर इसको जस्ट इन्वर्ट करना है, यानी कि हाइट सेम रखना है, तो that distance from the lens, intermediate lens से डिस्टेंस इन दोनों का क्या होगा, two F and two F होगा। बच्चों आपकी ट्यूब लेंथ में एक फोर एफ का एडिशन हो जाएगा। ट्यूब लेंथ का कंसेप्ट आपने अभी जस्ट पढ़ा थोड़ी देर पहले, तो दोनों केसेस में देख लो, यहाँ पे फोर एफ एडिशन हो रहा है लेंथ में। This is the case one and case two for length of the telescope, है ना। एंड मैग्नीफाइंग पावर पॉजिटिव हो जाएगी, both the magnifying powers are positive because आपको अपराइट इमेज मिल रही है, फाइनल इमेज अपराइट मिल रही है, तो मैग्नीफाइंग पावर पहले अपन नेगेटिव लिख रहे थे दोनों केस में, अभी पॉजिटिव लिख रहे हैं। ये फॉर्मूले क्लियर हैं क्या? फॉर्मूले भी ऐसे लिखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपको इतना समझ में आ जाना चाहिए बस कि यस ट्यूब लेंथ इंक्रीज हो गई, फोर एफ से क्यों हुई है बच्चों? फोर एफ समझ में आता है, इस तरफ टू एफ, इस तरफ two F, the entire tube length has increased by four F and magnifying power has become positive. That is the only thing which is happening in terrestrial telescope. I hope this is clear to you. All right, everything you needed to know for microscope and telescope has been covered in this lecture from basic, from scratch, है ना। बट वो स्क्रैच से पहले भी आपको लेंसेज की एक आइडिया होनी चाहिए। तो मेक श्योर आपने लेंसेज के भी प्रैक्टिस किए। लेंसेज का एक और अभ्यास आज शाम को, यानी कि वेंसडे 9:30 पी एम करेंगे हम। This is Monday, Wednesday, Friday 9:30 P M schedule ना अभ्यास का। किसी को अभ्यास आज तक नहीं देखा है तो आप मेरे नाम को गूगल पे सर्च कर सकते हैं, उससे आपको अनअकैडमी की एक प्रोफाइल मिलेगी, उस पर जाकर आपको, आ, पुरानी अभ्यास भी दिख जाएगी। आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करके फ्री क्लासेस सर्च करनी पड़ेगी। अभ्यास सेशंस आर फ्री सेशंस, जो कि प्रैक्टिस सेशंस है, जो कि बहुत फ़ायदेमंद है। कोई बच्चे ने अभी तक ट्राई नहीं किया तो आपको करना चाहिए। नाम सर्च करके भी कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल है अपना एक, Unacademy JEE टेलीग्राम पे ओपन करके उस पर भी लिंक हम पोस्ट कर देंगे शाम तक, उस पर आप आ सकते हैं। आप पुरानी अभ्यास भी देख सकते हैं, दैट विल बी ग्रेट। पुरानी अभ्यास के लिए इस लिंक पर जाएं, tinyurl dot com slash play J double E, और इस पर आपको इलेवन ट्वेल्थ के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के सारे लेक्चर्स, उनके नोट्स, कंबाइंड नोट्स, एक पूरे चैप्टर का एक पीडीएफ है, ऐसे मिल जाएगा। इस लिंक को टाइप करके एंटर मारना है, इस लिंक को गूगल सर्च मत करना, tinyurl dot com slash play J double E को टाइप करके एंटर मारना। यहाँ पे आपको एक अभ्यास का, जिन्होंने जेई का टैब भी मिल जाएगा, उनमें जाके आप देख सकते हैं, ठीक है बेटा। और उसके अलावा आपको इस तरह से प्रैक्टिस होती है, थोड़ा सा आइडिया बता दें कि आपको क्वेश्चन स्क्रीन पे देख के A B C D answer करना है और interaction, guidance, doubt solving. In fact we are going to do doubt solving sessions very soon this week. Interaction के लिए, पोल बाउंड प्रैक्टिस के लिए आपको अभ्यास में आना चाहिए, इससे आपका इंप्रूवमेंट रेगुलरली होता है।
फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स जो भी सब्जेक्ट आपको दिक्कत दे रहा है उसके अभ्यास चालू करें आप लोग, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ऑलरेडी अपने बच्चों को अनलिमिटेड फ़ायदा हो चुका है। यस, ये बच्चे जिन्होंने ऑलरेडी JEE को क्रैक किया है, इसी तरीके से जैसे आप लोग अभी शुरुआत कर रहे हैं यूट्यूब चैनल से, अपने ही यूट्यूब चैनल से, all India rank 1 and 100 percentile and lots and lots of 99 percentile बच्चे ला चुके हैं। ये पहले बैच के रिजल्ट है। दूसरा बैच में 1538 बच्चों ने 99 प्लस परसेंटाइल लाया है। ऐसा कोई इंस्टीट्यूट आपके आसपास में अगर है जिसमें 1538 बच्चे 99 प्लस लाए हैं, या टॉप 1000 में 105 बच्चे हैं, टॉप 1000 में 105 बच्चे अनअकैडमी के ज़रूर हैं। Yes, you know where you have to understand and study regularly, ठीक है। Regularity will be the key बच्चों। ये सारे फ्री लेक्चर्स हैं तो इनमें रेगुलरिटी आपको मेंटेन करना हो पा रहा है तो करिए आप। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं रुपीज़ 2000 3000 पर मंथ, अगर आप इतना ऑलरेडी कहीं और दे रहे हैं, I will encourage you to go for these batches. Yalgaar batch class 11th का है, Yoddha बैच और Yogya बैच अपने क्लास ट्वेल्थ के और ड्रॉपर बैचेस हैं, जिनमें आप रुपीज़ 2000 से रुपीज़ 3000 पर मंथ में सिर्फ इन बैच की एक्सेस ही नहीं बच्चों, बट सारे बैचेस की एक्सेस अनअकैडमी पे ले सकते हैं। अनअकैडमी के हर एक एजुकेटर के सारे कोर्सेज, उनकी लाइव क्लासेस, उनकी रिकॉर्डिंग, उनके material, notes, doubt clearing facilities और टेस्ट सीरीज सब कुछ इस प्लान में आता है। इस प्लान में मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए भी आपको उड़ान कोड लगाना पड़ेगा। उड़ान अपनी टीम का कोड है, इससे हमेशा से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है किसी भी प्लान पे। साथ ही साथ आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे एक पर्सनल कोच की गाइडेंस मिलती है। पर्सनल कोच की फैसिलिटी के लिए आप लोग अनअकैडमी का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। जो भी बच्चे 23 एस्पिरेंट हैं, अभी करंटली 6 मंथ प्लान पे आपको ऑफर चल रहा है। एक लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में लगा रखी है, उस लिंक से आप डायरेक्टली इस ऑफर को क्लेम कर सकते हैं। फिर 23 aspirant as well as 24 aspirants, 24 aspirants आपको 18 मंथ का टोटल प्राइस ये है, उसमें आप उड़ान कोड से डिस्काउंट लेके परचेस कर सकते हैं। Apart from that offline centres हैं अनअकैडमी के इन सिटीज़ में। अगर आप इन सिटीज़ में और इनके आसपास हैं, अनअकैडमी के ऑफलाइन सेंटर को विजिट करें। Again Udaan code gives you maximum discount. In fact अभी आपको डिस्काउंट थोड़ा ज़्यादा मिलेगा because this is early bird registration, मतलब थोड़ा सा पहले रजिस्टर कर लेंगे बाकियों से तो आपको डिस्काउंट ज़्यादा मिलेगा। अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का एक मॉक टेस्ट सीरीज हमने चालू कर दिया। This is again free, absolutely free for you. 600 plus PYQs of last 10 year से एक मॉक टेस्ट सीरीज बना के ऑलरेडी आपको अनअकैडमी ऐप पे या वेबसाइट पे मिल रहा है, तो आप फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं। अनलॉक करने के लिए आप ये कोड यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि अभी I think for today also December 14 तक ये प्लान है। करंटली ये प्राइसेस पे आपको इन डिस्काउंट के साथ उड़ान कोड से ये पर्टिकुलर 3 मंथ, 6 मंथ, 9 मंथ आप चेकआउट करें अपने हिसाब से। I think 3 and 6 month will be important for the J 23 aspirants, right. आप इस प्राइस को देखकर अभी इसको परचेस कर सकते हैं because right now these are the prices.
और वो हाइक होने के बाद शायद आपको आ, नहीं मिल पाया है ना। यस, आप लोग JEE मेन और JEE एडवांस 24 के लिए अगर तैयारी करें तो नया बैच एक अनाउंस हो गया है जिसमें बेसिक से सारे टॉपिक्स कवर होंगे। मतलब 24 aspirants those who have not started their JEE preparation yet, इस बैच में आके आप दिसंबर 21 से पढ़ाई कर सकते हैं। और भी कोई दिक्कत है तो मुझे बताना लाइव चैट में बच्चों। That is it from my side. आपको मैथ्स का लेक्चर है नेक्स्ट, तो एक ब्रेक लेके आप जल्दी से आ जाना। Hello Yashvardhan, hello Prince, thank you बच्चा, thank you Gauri, thank you Sanuj, love you all, take care. मिलते हैं आज शाम के प्रैक्टिस सेशन में, अभ्यास में। Till then take care, keep practice.